आपकी खुद की ज़मीन है, उस ज़मीन को आप ना तो बेच सकते हैं, ना ही आप उस ज़मीन पर लोन ले सकते हैं। आप इतने बेबस हैं कि आप अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए उस ज़मीन के बदले में लोन भी नहीं ले सकते हैं। आपने घर बनाना है, उसके लिए आप उस ज़मीन को गिरवी रख के पैसा नहीं ले सकते हैं। आप अपने बच्चों की बेटी की शादी तक नहीं कर सकते हैं, लेकिन ज़मीन आपकी है, आप उसका कोई इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ये हालत आज रिफ्यूजीज़ की है। वो दरबदर भटक रहे हैं, वो परेशान हैं, लेकिन उनकी ये एलजी गवर्नमेंट बिल्कुल भी नहीं सुन रही है। आंखों पे पट्टी है, कानों में रुई है, जिसका जो मन करता है वो यहाँ पर उस कानून को लागू कर देता है। अपने मतलब के लिए ही ऑर्डर जो है वो जारी कर दिए जाते हैं। नमस्कार, अमित अजरावत हूँ मैं और आप Jammu samvad देख रहे हैं। Jammu samvad की ये खबर आपको Jammu samvad के यूट्यूब चैनल पर भी आपको देखने को मिलेगी और आपसे अपील हर बार की तरह यही है कि Jammu samvad के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अब खबर पे आते हैं। दरअसल खबर है दो सौ चौरंजा सी यानी दो सौ चौवन सी, जिसको 254 सी ज़मीन कहा जाता है। वो ज़मीनों के अभी ना फ़र्द कट रहे हैं, ना इंतकाल हो रहा है, कोई भी अभी प्रोसेस उसका नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी ये कहा गया है सरकार की तरफ से कि जो रिफ्यूजीज़ को अलाट ज़मीनें हुई हैं वो अपनी ज़मीनों को रीसेल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक लीगल एडवाइस जो है वो ली गई थी inspector general of inspector general registration Jammu Kashmir के द्वारा लॉ डिपार्टमेंट से, और उन्होंने ये कहा था अपने आदेश में कि अब जो है अग्रेरियन रिफॉर्म एक्ट नहीं है, 370 के बाद बड़ी चेंजेस आ गई हैं ज़मीनों के मामलों में, तो ये जो रिफ्यूजीज़ की लैंड है इन ज़मीनों को वो रीसेल नहीं कर सकते, इन ज़मीनों को वो नहीं बेच सकते हैं।
ये किया, काम नहीं किया, बता तो सस्ता बता
आपको बताएं, पिछले एक साल से रिफ्यूजीज़ जो हैं वो दरबदर भटक रहे हैं। हमने कई रिफ्यूजी परिवारों से बातें की, उन्होंने बताया अपना दर्द कि किस तरह से कई परिवारों के घरों में शादियां थी, किसी की बेटी की शादी थी, किसी के बेटे की शादी थी, या फिर कई ऐसे बच्चे थे जिनको पढ़ाई करनी थी, लोन चाहिए था।
मैं फ़ोटो मंगवाता हूँ उसमें तो फ़ोटो बोलता फ़ोटो मंगवा छः सौ स्क्वायर फीट बड़ा है
वो एकमात्र सहारा जब वो भारत पाकिस्तान के बंटवारे के समय भारत में रहते हैं, भारत को चुनते हैं, तो उन्हें ज़मीनें अलॉट होती हैं ताकि वो अपना गुजर बसर कर सके।
ज़्यादा बोलता टाइम लगेगा राजस्थान से आता दूसरा बड़ा ना
लेकिन उन ज़मीनों पर भी एक ऐसा दाग लग गया कि आज वो ज़मीनें वो बेच ही नहीं सकते हैं।
ग्रे कलर का
वो आज उन ज़मीनों को सिर्फ देख रहे हैं, ना कि उनका कोई पूरा अधिकार उन ज़मीनों पर है। आखिर इसमें सबसे बड़ी परेशानी उनको क्यों हो रही है? आखिर कहाँ हैं हमारे जम्मू कश्मीर के लीडर्स, कहाँ हैं हमारे जो ऑफिसर्स या फिर एलजी मनोज सिन्हा जी? क्या उनको इन लोगों का, इन परिवारों का दर्द नहीं समझ आ रहा है? आखिर वो क्यों इस पर चुप्पी साधे हुए हैं? एक आदेश, वो भी एडवोकेट जनरल का, उन्होंने भी अपनी सलाह दी है, उन्होंने अपना सुझाव दिया है कि ऐसा ऐसा हुआ है, ऐसे इस कारण ये लोग जो हैं वो ये ज़मीनें नहीं बेच सकते हैं। लेकिन कई जो रेवेन्यू के, जो राजस्व विभाग के कई जानकार या कई जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, जब उनसे हमारी बात होती है तो वो यही कहते हैं कि ये एक ऑर्डर जो है, इस ऑर्डर की समझ अभी तक किसी को भी नहीं आ रही है कि आखिर क्या रिफ्यूजीज़ जिन्हें ज़मीनें उनके गुज़र बसर के लिए दी गई थी, वो रिफ्यूजीज़ आज आज किस तरह से उन्हें दर बदर भटकना पड़ रहा है। उनको इसकी सज़ा दी जा रही है कि वो यहाँ पर आए और वो वहाँ से रिफ्यूजी होकर यहाँ पर आए, उनके, उनको ज़मीनें अलॉट हुई, क्या वो सज़ा उनको दी जा रही है? क्योंकि पहले अगर बात करें पिछले एक साल से, अगर उसके पहले से बात करें तो यहाँ पर कई ऐसे इंतकाल होते थे, कई जगह दो दो तीन तीन बार सेल हुई हैं, रीसेल हुई है उस ज़मीन की जो रिफ्यूजीज़ को अलाट होती थी, क्योंकि अपने गुजर बसर के जिन्होंने अपने परिवार, अपने घर बार, अपना बिजनेस, व्यापार सब कुछ वहाँ पीछे छोड़कर नई जगह पर बस गए, उन्हें सरकार ने उनके लिए एक ज़रिया दिया था कि ये ज़मीन आप रखिए और ज़मीन पर के बदले में आप अपना काम, कारोबार चलाइए, आप अपने बच्चों को पढ़ाइए, अपने बच्चों की शादियाँ करवाइए। लेकिन आज तक एक साल बीतने को है, इस खबर पर कोई भी, इस मसले पर कोई भी बोलने से बोलने के लिए राज़ी नहीं है। सभी चुप्पी साधे हुए हैं। कई परिवार हमारे साथ बात करते हैं, कई मेरे साथ जानकार लोग जो हैं वो बात करते हैं कि हमारी ज़मीन थी, हमने उसे बेचना था, हम अपने बच्चे की शादी करनी थी या हमने कोई बिज़नेस स्टार्ट करना था, हमने आगे उस बिज़नेस के लिए ज़मीन को, ज़मीन के एक छोटा सा जो टोटा है, टुकड़ा है, उसे बेचना था। उस टुकड़े को बेचने के लिए आज हम मोहताज हो गए हैं। हमें ये समझ नहीं आ रहा हम किसके पास जाएं। तहसीलदार के पास जाते हैं, वो कहता है जनाब ये ऊपर से आदेश है। इंस्पेक्टर जनरल रजिस्ट्रेशन जो है वो भी कोई इस पर स्पष्ट नहीं कर रहे हैं। वो सीधा कह देते हैं जी लॉ डिपार्टमेंट ने सीधे सीधे जवाब दे दिया है कि अब ये रीसेल नहीं कर सकते हैं। तो मुझे ये बताइए कि ये ज़मीनें फिर किसकी हुई? कहीं ये किसी माफिया का शिकार तो नहीं हो रहे हैं? क्योंकि कई ऐसे मामले हमने देखे हैं जो मेरी नॉलेज में है, मैं खुद बता रहा हूँ कि मेरी नॉलेज में कुछ ऐसे परिवार हमारे साथ उन्होंने बात की, वो हमारे साथ उन्होंने अप्रोच किया कि सर हमें कुछ लोग, बाहरी लोग जो हैं वो हमारे पास आते हैं, बड़े-बड़े प्रॉपर्टी का जो काम करते हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स टाइप आप लगा लीजिए, ब्रोकर टाइप लगा लीजिए, वो कहते हैं कि आप छोड़ दीजिए, मान लीजिए आपकी 50 लाख की ज़मीन है, आप हमसे 40 लाख लीजिए, 38 लाख लीजिए, रजिस्ट्री, रजिस्ट्री करवाना या इंतकाल करवाना वो आप छोड़ दीजिए, वो हम अपने लेवल पे करवा लेंगे। तो क्या कहीं उनको डरा धमका कर ऐसा तो नहीं हो रहा है? ये हम सवाल कर रहे हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि इस पर हम मोहर नहीं लगा रहे हैं, ना हम ये कह रहे हैं कि ये पुख्ता ऐसा ही हो रहा होगा या इसके लिए ही ऐसा ऑर्डर जारी किया होगा। वो सरकार का वो अपना एक निर्णय था, लॉ डिपार्टमेंट का जो एडवोकेट जनरल हैं उनकी तरफ से जो राय दी गई, सुझाव दिया गया, वो उनका अपना, अपनी सोच थी, उनका अपना निर्णय था। इंस्पेक्टर जनरल रजिस्ट्रेशन ने उसी को फॉलो किया, ये उनका वो है। लेकिन हम ये नहीं कह रहे हैं, इसे भी हम बिल्कुल एक तरह से दरकिनार नहीं कर सकते हैं कि आप कहें कि आज उन लोगों को मोहताज किया जा रहा है, कि क्या उनके अंदर कोई डर पैदा किया जा रहा है, क्या उनके अंदर कोई खौफ पैदा किया जा रहा है कि वो सस्ते दामों में अपनी ज़मीनें छोड़ दें, वो बेच दें और वो एक तरह से बेदखल हो जाएं अपनी प्रॉपर्टी से जो ज़मीनें उनको अलॉट की गई हैं। आजकल हम देखते हैं कि यहाँ पर इतने घोटालेबाजी, इतने फ्रॉड चल रहे हैं ज़मीनों को लेकर, लेकिन सरकार जो है वो सिर्फ वादे, दावे और अखबारों में बड़े बड़े इश्तिहार दे रही है, लेकिन धरातल पर कुछ नहीं हो रहा है। 254 सी जो है, 254 सी जो ज़मीन है, उस ज़मीन को आज तक नहीं पता चल पा रहा है कि ये रिफ्यूजीज़ क्या करेंगे। भटक रहे हैं वो, आज वो तबाह हो चुके हैं, उन्हें समझ नहीं आ रही है। इनका दर्द कौन समझेगा? क्या हमारे नेता समझेंगे इनका दर्द? चुनाव भी हो गए, अभी तक भी कोई उसका हल नहीं हुआ है। फिलहाल अब देखना ये है कि एलजी प्रशासन इस पर कोई बोलता है, और अगर आप में से कोई जो रिफ्यूजीज़ इस खबर को देख रहे हैं, जो डिस्प्लेस पर्सन वहाँ से आए हुए, जिनको अलॉटमेंट हुई है, जिनका ये मुद्दा है, आप हमें अपना वीडियो रिकॉर्ड करके भेज भेज सकते हैं और अपने दस्तावेज़ भी उस वीडियो के साथ अटैच कर दीजिएगा, ताकि हम हमें लगे कि हाँ, ये वाकई में आपकी ज़मीन के दस्तावेज़ हैं और आप वाकई में एक अलॉटी हैं। आप हमें वो वीडियो बना के भेजें, हम उस वीडियो को अपने Jammu samvad पर चलाएंगे। और एक बार फिर से आपसे अपील की जाती है, Jammu samvad का जो यूट्यूब चैनल है उसे भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।